Hello friends, welcome to your channel learn invest and earn. मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वो कुछ स्टॉक्स जो हमें लगता है कल के ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा मूवमेंट दिखा सकते हैं और प्रॉफिट कमाने का एक अच्छा मौका मिल सकता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा उन व्यूअर से जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले, जिससे कि जब भी वीडियो अपलोड होगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा। आगे चल के देखते हैं टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर कौन से हैं वो स्टॉक्स जहां पर हम एक अच्छा मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉक्स डिस्कस करने से पहले हम देखेंगे इंडेक्स में क्या हाल है। निफ्टी पे पहले देखते हैं निफ्टी किस तरह से परफॉर्म किया है। लास्ट मुझे लगता है दो या तीन दिन मैंने सेशन नहीं बनाया था लास्ट वीक वीकेंड में, तो लास्ट वीक के लास्ट दो या तीन ट्रेडिंग सेशन में, क्योंकि मैं एक ऑनलाइन ट्रेडिंग में बिजी था तो उसके कारण मैं ज़्यादा ट्रेड भी नहीं कर पाया था और मैं ज़्यादा वीडियोस भी नहीं बना पाया था। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैंने हरदम कहा है कि जब भी मुझे अच्छे ट्रेड्स नज़र आएंगे और जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा। अब आते देखते हैं निफ्टी पर किस तरह की हमें मोमेंटम दिख रही है। अब देखिए निफ्टी यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनाई है, मैंने मैंने यहाँ पर एक सपोर्ट बनाया हुआ, सॉरी रेजिस्टेंस बनाया हुआ है। इसके पास निफ्टी आया था यहाँ पर और यहाँ पर जब उसको एक बूस्टर पैक मिला था तो यहाँ से निफ्टी ने एक गैप अप ओपनिंग दी थी और यहाँ से वापस नेक्स्ट डे निफ्टी नीचे आ गया था। तो देखिए ये गैप अप और गैप डाउन है, तो ये एक बहुत बड़ा एक ही अकेली कैंडल बनी हुई है एक दिन की। उसके बाद निफ्टी ने हॉवर किया, यहाँ से नीचे आया, 20 लाख करोड़ का पैकेज मिला, निफ्टी ने यहाँ ओपन किया, यहाँ से Nifty slide slide down slide down किया, सीधा कंटिन्यूसली निफ्टी ने वापस से नौ हज़ार पाँच, नौ हज़ार छः सौ के आसपास से वापस से लो, लो लगाया 8,800 का। अब धीरे धीरे करके निफ्टी ने वापस ऊपर की चाल पकड़ी है और देखिए एग्जैक्टली निफ्टी वापस उसी रेजिस्टेंस जोन के आसपास आ गया है जहां पर इसने दो या तीन बार अपने आप को होल्ड करते हुए, मतलब यहाँ पर रेजिस्टेंस लेते हुए पाया गया है। अब निफ्टी में किस तरह की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अगर निफ्टी कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर इसको क्रॉस करता है 9625 टू बी मोर प्रिसाइज, अगर 9625 के ऊपर निफ्टी अपने आप को होल्ड करता है कुछ देर के लिए, तो यहाँ पर आपको निफ्टी में एक 50 से 100 पॉइंट की मूवमेंट बहुत तेज आते हुए दिख सकती है। अगर यहाँ पर gap down, gap up open होता है तो गैप अप में फिर आपके लिए सपोर्ट जो रहेगा वो रहेगा 9575। आप लिख के रख सकते हैं ये लेवल्स। ये अगर गैप अप ओपन होता है और 9575 के नीचे आता है निफ्टी, तो उस केस में आप समझ सकते हैं कि निफ्टी ऊपर सस्टेन नहीं हो पा रहा है, ये नीचे आना स्टार्ट हो गया है। और अगर निफ्टी क्लोज टू जितना भी प्रीवियस हाई था यहीं पर आसपास फ्लैट ओपन होता है और यहाँ से अगर 9625 के ऊपर जाता है और दिन भर उसके ऊपर सस्टेन करने में कामयाब रहता है तो यहाँ पर आप फिर 50 से 100 पॉइंट की निफ्टी में मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हालांकि 9900 और 10000 ये ऑलरेडी एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस रहने वाला है निफ्टी के लिए, तो देखते हैं वहां पर किस तरह का मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मुझे पूछेंगे आपको किस तरह की चाल लग रही है, तो मुझे लगता है निफ्टी यहाँ पर इस बार क्रॉस करने की एक बार अटेम्प्ट जरूर करेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक बार निफ्टी ने ट्राई, यहाँ पर एक बार निफ्टी ने ट्राई किया, फेल हो गया है, ये हमारा निफ्टी सेकंड टाइम आया है। अब सेकंड टाइम से निफ्टी ये थर्ड टाइम आ रहा है, तो ये डबल टॉप बन रहा है और डबल टॉप मुझे लगता है कि शायद से इस बार ये ब्रेक कर सकता है। तो इस पर आप नजर बना के चलिए, निफ्टी में इस तरह का हम मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आगे चल के देखते हैं स्टॉक्स कौन से हैं जो हमने शॉर्टलिस्ट किए हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। अब देखिए अदानी एंटरप्राइजेस, ये एक स्टॉक है जिसमें एक अच्छी खासी मूवमेंट नजर आ रही है। मैंने एक यहाँ पर रेजिस्टेंस बनाया था, ये दो रेजिस्टेंस के लाइंस बनाए थे और यहाँ पर देखिए इस रेजिस्टेंस लाइन को इसने डिसाइसिवली क्रॉस किया है, लेकिन जो, जो प्रीवियस तीन या चार बार इसने अटेम्प्ट किया है यहाँ पर इसको क्रॉस नहीं कर पाया है। तो फिलहाल के लिए ये रेजिस्टेंस लाइन को हम डिलीट करते हैं और हम कंसिडर करते हैं कि अभी ये इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में इस रेजिस्टेंस के ऊपर स्टॉक निकलता है तो ही हम इसमें ट्रेड करेंगे। लेवल्स क्या होंगे वे मैं आपको Telegram चैनल पे बता दूंगा। अगर आप Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे आप लिंक दी है मैंने, वहां पे क्लिक करके Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा ट्रेड बना था डीएलएफ में, मैंने अपने कुछ स्टूडेंट्स को ये शेयर किया था और ये ट्रेड काफ़ी अच्छा था। मैंने वेडनेसडे थर्सडे के आसपास उनको शेयर ट्रेड किया था, सजेस्ट किया था इस ट्रेड को। और देखिए इसमें क्या है कि इसमें एक ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट आया था इस कैंडल के आसपास और हमने उस दिन रेकमेंड किया था अपने स्टूडेंट्स को कि अगर इसके ऊपर स्टॉक निकलता है तो आप 150 का टारगेट देख सकते हैं। डीएलएफ में चार पाँच रुपए का मूवमेंट भी काफ़ी होता है क्योंकि एक सौ वन फोर्टी रुपीज़ का ही स्टॉक है, तो अगर इसमें आप चार पाँच रुपए का मूवमेंट देखें तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट है वो। अब देखिए डीएलएफ अपने उस हाई के आसपास आ गया है जहां पर इसने दो बार रेजिस्टेंस लिया हुआ है। तो अगर डीएलएफ इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करता है और ऊपर निकलता है तो फिर डीएलएफ में यहां से आप 160 और 165 तक की मूवमेंट आते हुए देख सकते हैं। तो डीएलएफ को किस तरह से ट्रेड करना है, कैसे है, मैं लेवल्स एग्जैक्टली जो भी रहेंगे एंट्री और एग्जिट के विद स्टॉप लॉस, ये मैं आपको अपने Telegram चैनल पे बता दूंगा। एक और स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया हुआ है वो है मारुति। देखिए मारुति में क्या हो रहा है, मारुति में स्टॉक यहाँ पर 5600 के आसपास से गिरना स्टार्ट हुआ है और एक बार यहाँ पर स्टॉक आया है। तो मुझे लगता है कि ये वन अटेम्प्ट में इसको नहीं क्रॉस करेगा, यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। जैसे कि मैंने कहा कि अगर निफ्टी में, अगर निफ्टी में सपोर्ट दिया ऊपर की तरफ अटेम्प्ट किया जाने का तो ये स्टॉक ऊपर ले जा सकता है, वरना अगर निफ्टी में थोड़ी सी भी बिकवाली अगर आ गई या प्रॉफिट बुकिंग आ गई तो ये भी स्टॉक नीचे आएगा। तो मारुति एक अच्छा खासा कैंडिडेट रहेगा ट्रेड करने के लिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। इसके अलावा मैंने एक और शॉर्टलिस्ट किया हुआ है स्टॉक, ये है M N M M N M, मोटर्स, या मैं कहूँगा कि एम एन एम का जो रेगुलर है प्लेन वाला, वो वाला। इसमें देखिए, इसमें भी एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है और ट्रायंगल पैटर्न के बाहर निकल रहा है स्टॉक, या मैं कहूँगा ये एक इन्वर्टेड फ्लैग पैटर्न भी आप इसको खोल सकते हैं। इसके बाहर निकल रहा है स्टॉक और ये फ्लैग के बाहर निकल के one forty, one forty, sorry, four forty के आसपास ये अपने आप को होल्ड कर रहा है। अगर ये 440, 445 के रेंज को डिसाइसिवली ब्रेक करेगा, ऐसे नहीं डिसाइसिवली ब्रेक करेगा क्योंकि वॉल्यूम तो काफी अच्छे खासे बिल्ड हो रहा है, अगर ये डिसाइसिवली ब्रेक करेगा तो मुझे लगता है फिर इसमें अच्छा खासा मूवमेंट आ सकता है। तो ऑटो स्टॉक्स पे आप ध्यान रख के चलिए। ऑटो स्टॉक्स में एक्सपेक्टेड है कि मोमेंटम आ सकता है क्योंकि जिस तरह से ऑटो इंडेक्स और जिस तरह से बाकी के ऑटो के स्टॉक्स मूवमेंट दिखा रहे हैं, इस तरह से हमें लगता है कि ऑटो सेक्टर में थोड़ी सी मूवमेंट आ सकती है। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो हमने उसमें क्लियरली कहा था कि अल्ट्राटेक और एसीसी हमारे टॉप पिक रहेंगे क्योंकि हमें लगता है सीमेंट सेक्टर में एक अच्छा खासा मोमेंटम आ सकता है। और अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा होगा, आपने ट्रेड किया होगा, तो देखिए अल्ट्राटेक को हमने एग्जैक्टली इस लेवल पे बताया था और हमने कहा था कि यहाँ से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अच्छा मूवमेंट आ सकता है। इसके अलावा अगर आप एसीसी को देखें तो देखिए एसीसी ने भी बहुत अच्छा खासा मूवमेंट दिया हुआ है। आप करीबन 1250 से लेके आप देखो 1300 के लेवल तक गया तो पचास रुपए की मूवमेंट आपको मिली है, एक अच्छी खासी मूवमेंट मिली है। इसके अलावा हम लोग हरदम रेकमेंड करते रहते हैं या अपने वीडियोस में एक्सप्लेन करते रहते हैं कि स्टॉक्स अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए लेना है तो क्या एंट्री पॉइंट रहेगी और क्या एग्जिट पॉइंट्स रहेंगे। इसलिए मैं हरदम कहता हूं कि आप स्टॉक को, आप वीडियो को भगा भगा के मत देखिए, फॉरवर्ड कर करके मत देखिए, क्योंकि क्या होगा कि जो मैं चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूं बीच में ड्यूरिंग द वीडियो, ये हो सकता है कि आप सिर्फ लेवल्स देखने के चक्कर में मिस कर दे और आपको समझने में, समझ में ना आए कि एग्जैक्टली मैं वहां पर क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी एक स्टॉक हम देखते हैं गोदरेज सीपी। गोदरेज सीपी में मैंने क्लियरली कहा था कि अगर ये 580 के लेवल को क्रॉस करेगा तो ये स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक बन जाएगा। ये प्रीवियसली मैंने कहा था, अगर आप लोगों ने वीडियोस मिस किए हैं तो आप, इसलिए मैं कहता हूँ रेगुलरली फॉलो कीजिए वीडियोस। भले ही मैं कम वीडियो डालता हूँ लेकिन जब भी वीडियोस डालता हूँ I make sure कि मैं अच्छे स्टॉक्स लेके आता हूँ जिससे कि आपको प्रॉफिट होने के चांसेस होंगे। अब मैंने खुद 580, 585 के आसपास इसमें ट्रेड लिया है स्विंग ट्रेडिंग के लिए और 560 का मैंने स्टॉप लॉस लगाया था और हमने कहा था कि इसमें जो टारगेट्स आएंगे वो आएंगे 620 से 640। अब इसमें 640 का इसने हाई लगाया है, मैंने इसमें अभी तक प्रॉफिट बुक नहीं किया है, लेकिन जो मेरा स्टॉप लॉस जो 560 का था वो मैंने मूव करके अभी पाँच सौ बीस, छह, सॉरी, छह सौ बीस के आसपास लेके आ गया हूँ। अब मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि यहाँ पर थोड़ा शायद से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अगर मुझे यहाँ पर नेगेटिव कैंडल बनती हुई दिखेगी तो मैं अपना पूरा प्रॉफिट बुक कर लूंगा, वरना अगर ये अगली अपनी चाल पकड़ता है तो 660 के आसपास मैं अपना 60 to 70% profit definitely book कर लूंगा। तो स्विंग ट्रेडिंग में भी बहुत लोग इंटरेस्टेड रहते हैं, बहुत लोग मुझे वीडियो, अ, कमेंट्स डालते हैं, पर्सनली मेरे व्हाट्सएप पे डालते हैं या फिर Telegram में डालते हैं मुझे कि सर हम लोगों को आप स्विंग ट्रेडिंग की बताइए क्योंकि INTRADAY TRADING के लिए हमारे पास टाइम नहीं होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं अभी रेगुलरली स्विंग ट्रेडिंग के वीडियोस भी लेके आऊंगा कि कौन से स्टॉक्स मुझे लग रहा है स्विंग ट्रेडिंग के लिए अच्छे हैं, जो शॉर्ट टर्म के लिए 2-4 दिन, 6 दिन, एक हफ्ते के लिए हो सकते हैं और वहां पर आप, अ, पोजीशन लेके एक अच्छा पैसा कमा सकते हैं।
ऐसा नहीं है कि मैं रोज स्विंग ट्रेडिंग के वीडियोस लेके आऊँगा, लेकिन जब भी मुझे स्टॉक मेरे रडार पे आएगा, जब भी मुझे कोई स्टॉक ऐसा नजर आएगा कि हाँ ये भी स्विंग ट्रेडिंग के लिए तैयार हो रहा है, या फिर इसमें हम एक आध हफ्ता दो हफ्ते के लिए पोजीशन लेके एक अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, तो वो डेफिनेटली मैं आपके पास शेयर कर, शेयर करने के लिए वो आपका वीडियो लेके आऊँगा। तो चाहे वो इंटरडे हो, चाहे वो स्विंग ट्रेडिंग हो, चाहे वो पोजिशनल हो, हर तरह का हम लोग वीडियो, हर तरह की वीडियो हम लोग आपके लिए लाते हैं। बस हमारा इंटेंशन यही है कि आप मार्केट को समझिए, मार्केट को जानिए, किस तरह की मोमेंटम हो रही है, कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना है, कहाँ पे एंट्री करना है, स्टॉप लॉस क्या है, ये हमारा सबसे मेन इंटेंशन है। एक वीडियो हमने बनाया था, या मैं कहूँगा कि जिसमें हम लोगों ने एक स्टॉक के बारे में बताया था, वो था बायोकॉन। अगर आपने बायोकॉन का वीडियो मिस कर दिया है तो मैं आपको कहूँगा कि आप बायोकॉन का वीडियो जरूर जाके देखिए, नीचे लिंक मैंने दी है या फिर यहाँ पर आई बटन के आसपास आपको पॉपअप भी होगा, आप क्लिक कर सकते हो। हमने क्लियरली उस वीडियो में आप जाके एक बार नहीं दस बार रिपीट करके देख सकते हो। हमने कहा था 300 आसपास, 320 के आसपास से ही ये राइट लेवल है बायोकॉन को बाउंस बैक करने के लिए, और अगर ये बाउंस बैक करेगा तो ये 350 से 360 तक जा सकता है। जाके देख सकते हैं वीडियो, आपको समझ में आएगा कि हम लोग किस लेवल का technical analysis करते हैं। बहुत सारे वीडियोस बनाना ही अचीवमेंट नहीं है, बार बार वीडियोस बनाना और कुछ भी वीडियोस बनाने में ही अचीवमेंट नहीं है। कंटेंट अच्छा रहना चाहिए जिससे कि आप लोग जुड़े रहे, आप लोग हमारे वीडियोस देखें और आपको समझे उस वीडियोस में, आप सीखे उस वीडियो से कुछ तो नया, यही हमारी कोशिश रहती है। तो इसी तरह के और भी वीडियोस हम लोग लाते रहेंगे आपके लिए जिसमें अच्छा कंटेंट हो, आप सीखे मार्केट को और खुद होके मार्केट में ट्रेड लेना करके प्रॉफिट कमाना सीखे। ओके फ्रेंड्स, सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन पे फटाफट क्लिक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और कलीग के साथ भी शेयर कीजिए जो भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, जिससे कि वो लोग भी थोड़ा इससे सीख सकेंगे। और जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और कलीग्स के साथ भी शेयर कीजिए। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.